जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये आपका आज का जो है न्यूज़पेपर है। इसमें आप यहाँ पर देखेंगे तो इग्नू में एडमिशन को लेकर जो है वो दिया गया कि 31 अगस्त 2024 तक यदि आप यहाँ पर इग्नू में एडमिशन जो है वो लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ले सकते हैं। अपना जो फॉर्म होगा तो उसे आप यहाँ पर ऑनलाइन के माध्यम से जो है वो सबमिट कर सकेंगे। नीचे आप यहाँ पर देखेंगे तो न्यूज़पेपर में कुछ भी आपका खास नहीं है। बाकायदा आप सभी लोग इग्नू के बारे में बहुत अच्छे तरीके से जो है वो जानते होंगे। इसमें एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, शायद आप लोग के मन में ऐसा संशय हो कि इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पर आपका फॉर्म सबमिट करने का जो आपका डेट है वो यहाँ पर आपका बढ़ाया गया है, तो क्या यहाँ पर जो आपका सेशन होगा वो क्या यहाँ पर आपका लेट होगा? तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है। ये जो आपका सेशन होगा जुलाई सत्र वाला ही यहाँ पर ये आपका सेशन होगा। यहाँ पर जो छात्र हैं उनके यहाँ पर डिमांड पर इस तरीके से जो आपका डेट है तो वो यहाँ पर आपका इकतीस अगस्त 2024 तक जो है बढ़ाया गया है। अब यहाँ पर अगला आपके मन में डाउट होगा तब तो यहाँ पर आपका कोई विलंब शुल्क वगैरह लगेगा, तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल यहाँ पर आपको किसी भी तरीके का जो आपका लेट फीस है वो यहाँ पर आपका जो है वो नहीं देना है। यानी बिना विलंब शुल्क दिए आप यदि इग्नू में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इकतीस अगस्त 2024 तक अपना जो फॉर्म होगा तो उसे आप यहाँ पर सबमिट जो है कर सकेंगे। यहाँ पर नीचे देखेंगे तो यहाँ पर उसी को लेकर बोला गया कि घर बैठे या फिर नौकरी करते हुए आप यहाँ पर ग्रेजुएशन भी कर सकते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर सकते हैं और यहाँ पर जो आपका डिप्लोमा वगैरह है तो उसे आप यहाँ पर इग्नू से जो है वो कर सकते हैं, जो कि आप सभी लोग को पता होगा कि इग्नू से बहुत सारे जो आपके कोर्सेज वगैरह हैं तो वो यहाँ पर आपके जो है होते हैं। और बाकी आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो इसके संदर्भ में कोई भी आपका प्रश्न या फिर कोई भी आपके मन में संशय वगैरह है तो यहाँ पर आपके टोल फ्री नंबर भी जो है वो दिए गए हैं, तो आप यहाँ पर इन नंबर पर जो है कॉन्टैक्ट जो है वो कर सकते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा बात कर लें, यदि आप यहाँ पर मान लीजिए राज्य में आप यहाँ पर जो है गवर्नमेंट टीचर होंगे, यानी बिहार में आप यहाँ पर गवर्नमेंट टीचर हैं, चाहे B P S C T R E first या फिर टी आर ई टू या फिर छठवें चरण की शिक्षक बहाली या फिर इसके पहले से आप यहाँ पर राज्य में जो है गवर्नमेंट टीचर हैं और आपको लगता है कि अपना जो क्वालिफिकेशन होगा उसे हम यहाँ पर बढ़ाएंगे तो हम यहाँ पर इग्नू में एडमिशन लेने का मेरा तो मूड है, लेकिन आप लोग के मन में ये भी प्रश्न है कि क्या किसी से आपका परमिशन भी लेना पड़ेगा। तो देखिए परमिशन को लेकर कोई आपके इग्नू में, इग्नू की तरफ से कोई आपके ऑफिशियल लेटर वगैरह नहीं जारी किए जाते हैं कि यदि मान लीजिए आप किसी गवर्नमेंट सेक्टर में हो या फिर यदि मान लीजिए आप राज्य में जो है गवर्नमेंट टीचर हैं तो आप परमिशन लेकर आइए, उसके बाद ही आप अपना इग्नू में एडमिशन लीजिएगा। तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं होता है। आप बाकायदा इग्नू में एडमिशन लेना चाहते हैं तो डायरेक्ट जो आपका फॉर्म होगा तो उसे आप यहाँ पर ऑनलाइन के माध्यम से सबमिट करके जो आपके शाखा वगैरह दिए रहते हैं तो वहाँ पर जो आपके हार्ड कॉपी वगैरह रहेगा तो उसे वहाँ पर जाकर जो है वो जमा कर सकते हैं। लेकिन आप यहाँ पर परमिशन यदि थोड़ा सा ले लेते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। बेटर आपका कब के लिए रहेगा, जब आप एग्जाम वगैरह देने जाएंगे, जैसे आप इग्नू से कोई भी कोर्स कर रहे हैं तो उसका तो एग्जाम देने जाएंगे और ऐसा नहीं, ऐसा तो है नहीं कि आपका एग्जाम बस एक ही दिन और संडे को यहाँ पर आपका होगा, जिस दिन आपका विद्यालय रहेगा उस दिन भी आपका एग्जाम हो वगैरह होगा। तो यदि आप पहले से परमिशन लिए रहेंगे तो यहाँ पर क्या होगा कि आपको छुट्टी वगैरह लेने में किसी भी तरीके का जो आपका दिक्कत वगैरह है वो यहाँ पर आपका नहीं होता है, क्योंकि ऑलरेडी विभाग से आप लेटर बनवाए रहते हैं तो आपको बहुत आसानी से जो है वो छुट्टी मिल सकता है। जैसे में आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय की स्थापना शाखा है तो उनके तरफ से यहाँ पर एक कैंडिडेट हैं जिनके तरफ से आपके अनुमति लिए गए हैं। तो इसी तरीके से जो आपका अनुमति होगा तो वो यहाँ पर आपके जो है वो दिए जाते हैं। जो कि आप यहाँ पर कैंडिडेट का देखेंगे, यहाँ पर कैंडिडेट का जो आपका विद्यालय वगैरह उसका यहाँ पर आपके डिटेल जो है वो दिए गए हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका इग्नू के माध्यम से, यहाँ पर इनके माध्यम से ग्रेजुएशन करने को लेकर यहाँ पर क्या है कि अनुमति जो है वो यहाँ पर विभाग की तरफ से मांगी गई है। और यहाँ पर विभाग की तरफ से जो आपके सशर्त अनुमति है वो यहाँ पर आपका जो है वो दिया गया। तो इनके तरफ से यहाँ पर ग्रेजुएशन करने को लेकर यहाँ पर आपकी अनुमति मांगी गई है, जो कि मैक्सिमम कैंडिडेट देखेंगे तो इग्नू से आप लोग मास्टर्स यानी एम करने को लेकर आप लोग यहाँ पर मन में सोचते रहते हैं कि हम यहाँ पर एम भी कर लें तो यहाँ पर अनुमति वगैरह जो है वो ले लें। तो इस तरीके से आपको अनुमति दिया जाता है। कुछ यहाँ पर सशर्त भी रहते हैं, जैसे पेपर को लेकर देखेंगे तो यहाँ पर आपका बोला गया कि अवकाश में ही रहकर आपको यहाँ पर पेपर जो है वो देना होगा। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पर जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय से आप अनुमति ले लिए तो यहाँ पर आप पेपर भी दे लेंगे और आपका यहाँ पर जो अटेंडेंस होगा वो भी यहाँ पर आपका लगेगा, तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर आपका अवकाश जो है वो काउंट होगा, लेकिन इससे यहाँ पर ये आपको बेनिफिट रहेगा कि पहले यहाँ पर आपका जो छुट्टी वगैरह है तो वो यहाँ पर बहुत आसानी से मिल जाएगा यदि आप यहाँ पर ये लेटर जो होगा उसे आप यहाँ पर दिखा देंगे तब। फिर उसी के बाद आप यहाँ पर देखेंगे दूसरे वाले पॉइंट पे यात्रा भत्ता को लेकर दिया गया, तो ये यहाँ पर आपका बिल्कुल नहीं दिया जाएगा। और तीसरा वाला आप यहाँ पर देखेंगे जो कि आप लोगों के लिए एक तरीके से बेस्ट भी है, जो कि बहुत सारे शिक्षक आप इस चीज़ को जो है वो जानते हैं। यहाँ पर आपका बोला गया कि आपके माध्यम से बढ़ाई गई योग्यता के आधार पर यहाँ पर जो आपका विभागीय लाभ होगा, तो नियमानुकूल जो भी यहाँ पर विभागीय लाभ होगा तो उसी के आधार पर जो है वो दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पर राज्य में गवर्नमेंट टीचर हैं और आप यहाँ पर ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन आपने कर लिया तो फिर आप यहाँ पर तुरंत सर्टिफिकेट लगाकर आप यहाँ पर बोले कि हमको यहाँ पर लाभ चाहिए, हमने यहाँ पर जो मेरा योग्यता है हम यहाँ पर अपना योग्यता बढ़ा लिए तो हमको यहाँ पर लाभ चाहिए, तो ऐसा आपका तुरंत लाभ नहीं दिया जाएगा। हालांकि हाँ, विभाग की तरफ से कोई आपका आदेश वगैरह या फिर जो भी आपके नियमावली वगैरह हैं तो उस नियमावली के आधार पर ही, यानी उस नियमावली के अनुकूल यहाँ पर क्या होगा कि आप अपनी योग्यता बढ़ाए हैं तो यहाँ पर जो आपका लाभ होगा तो वो यहाँ पर आपके जो है वो दिए जाएंगे। तो इसको लेकर यहाँ पर आपके दिए गए हैं। और नीचे आप यहाँ पर देखेंगे तो जो भी कैंडिडेट होंगे और यहाँ पर जो विद्यालय के जो आपके विद्यालय के एच एम एच एम होंगे और आप जिस भी प्रखंड के अंतर्गत आते होंगे तो वहाँ के जो प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी होंगे उनको ये जो आपका लेटर है वो यहाँ पर आपके प्रतिलिपि जो है किया गया है। तो इसी तरीके से आप यदि इग्नू में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसी तरीके से जो आपका लेटर होगा तो उसे आप यहाँ पर बनवा सकते हैं। ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो आपके जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना शाखा के हैं तो उनके तरफ से भी आप यहाँ पर बनवा सकते हैं। बाकी जो आपके मेन जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं उनसे भी आप यहाँ पर बनवा सकते हैं। बस आप लेटर बनवा लीजिएगा, बस यहाँ पर आपको किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं होगा। अब यहाँ पर बोलेंगे कि क्या ज़रूरी है क्या बिना अनुमति लिए हम यहाँ पर इग्नू में एडमिशन नहीं ले सकते हैं, तो ऐसा आपका बिल्कुल नहीं है। आप बिल्कुल एडमिशन जो है वो इग्नू में ले सकते हैं। आप यहाँ पर अनुमति किसी से भी नहीं लेंगे, किसी को आप बताएंगे भी नहीं तो भी आप यहाँ पर जो एडमिशन होगा इग्नू में आप यहाँ पर ले सकते हैं। लेकिन समस्या कब हो जाता है कि जब आपका पेपर होता है तब, क्योंकि आप यहाँ पर बिना बताए आप इग्नू में एडमिशन ले लिए, लेकिन जब आपका पेपर होगा तो इतना दिन तो आप छुट्टी मार नहीं सकते हैं। आप बोलेंगे कि मेरा यहाँ पर पेपर है और इसीलिए हम यहाँ पर क्या है कि हमको छुट्टी चाहिए, तो फिर उस टाइम पर आपका काफ़ी ज़्यादा समस्या वगैरह जो है वो यहाँ पर आपका होता है। तो उस टाइम पर किसी भी तरीके का आपका समस्या ना हो, क्योंकि आप इग्नू में अपना फॉर्म सबमिट किए हैं तो आप तो यहाँ पर पेपर देने जाएंगे ही, तो इसलिए आप पहले से इस तरीके का जो आपका आदेश होगा आप यहाँ पर जो है वो ले सकते हैं। देखिए, एचएम से अनुमति को लेकर भी जो कई सारे शिक्षक होते हैं उनका इस तरीके का समस्या रहता है कि आप जब जाते हैं जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में तो वहाँ से बोला जाता है कि आप अपने जो विद्यालय के एचएम होंगे उनसे आप यहाँ पर अनुमति जो है वो ले लीजिए, फिर उसके बाद आप यहाँ पर जिला कार्यक्रम पदाधिकारी या फिर जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में आइएगा। और फिर जब आप जाते हैं अपने विद्यालय के एचएम से कहते हैं कि एक लेटर यहाँ पर बना दीजिए, तो विद्यालय के एचएम कहते हैं कि नहीं, हम यहाँ पर लेटर नहीं बनाएंगे, आप डायरेक्ट जो है वो जाइए जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय से, आप यहाँ पर इस तरीके से आदेश वगैरह जो है बना लीजिए। तो देखिए, यदि इस तरीके से आपका होता है तो बेसिकली आपको यहाँ पर परेशान करने के लिए यहाँ पर इस तरीके से आपको यहाँ पर इधर उधर घुमाया जाता है। नहीं तो आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपका जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय की स्थापना शाखा है, यदि उनके तरफ से बनाने को लेकर है तो वो लोग डायरेक्ट यहाँ पर जो आपका लेटर होगा वो यहाँ पर बना देंगे। ऐसा नहीं कि आप, ऐसा ये नहीं जरूरी है कि आप विद्यालय के एचएम से परमिशन लेकर आएंगे या फिर विद्यालय के एचएम से कुछ लिखवा कर आएंगे, उसके बाद ही आपको यहाँ पर इस तरीके से जो आपका परमिशन होगा तो वो यहाँ पर आपके जो है वो दिए जाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से जो आपका प्रारूप है वो यहाँ पर आपका रहता है और यहाँ पर इस तरीके से आपको जो अनुमति है, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देखेंगे तो बाकायदा जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना शाखा की तरफ से यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर जो आपका अनुमति है, यानी आप अपना इग्नू में एडमिशन ले लीजिए, वो यहाँ पर जो आपका अनुमति है वो यहाँ पर आपका सशर्त जो है वो दिया गया है। तो इस तरीके से अपडेट है। बाकी इसके संदर्भ में जैसे भी अन्य अपडेट आते रहते हैं या फिर जो कोई भी एक्स वाई जेड आपके बिहार शिक्षा विभाग की तरफ से लेटर आपके जारी किए जाते हैं, आप सभी लोगों को पता होगा कि हम इस platform right to education India जो है शेयर कर ही देते हैं। और अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.